कि जब आजादी के नायकव की बात आती है तो नेता जी सुभाज तंद्र बोश का नाम कि हमें गवरव से भर देता है नई उर्जा से भर देता है कि आजाद हिंद सरकार के पहले प्रधान मंत्री सुभाज बाबु ने अन्दमान की इस धर्ती को भारत की आजादी की संकल्ब भूमी बनाया था नेता जी के आहवाल पर अन्दमान के अनेक विरों ने देश की आजादी के लिए खुद को समर्पित कर दिया था जिसके बाद आजाद हिंद फोज ने यहाँ आजादी का तिरंगा फैराया था 30 दिशंबर 1943 की उस अईतिहासिक घटना को आज 75 वर्ष पूरे हो गए है आज उसी की याद में यहाँ 150 फीट उंचा द्वज भारा कर हमने अपने इस दिन को देश वासियों की चीर स्मृति में अंकित करने का एक नम्र प्रयास किया है सवभाग्य से कुछ महने पहले ही मुझे लाल किले पर भी ऐसा ही अवसर मिला था तब आजाद हिंद सरकार के 75 वर्ष पूरे हुए थे क्या है